Hello everyone, welcome to Glance Academy. आप सभी का स्वागत है sankalp batch में, जिसके अंतर्गत आप लोग मेरे साथ UPPCS prelims, RO ARO prelims 2024 के लिए डेली टारगेट सीरीज में लगभग आप आज 20 टारगेट्स पे आ चुके हो, जो पिछले 25 डेज से कंटिन्यू की गई है। बीच में एक दो दिन गैप हो जाने की वजह से 25 दिन लगभग हो चुके हैं और 20वें नंबर का आज हमारा टारगेट चल रहा है, जिसके अंतर्गत मैंने जो भी अभी तक आपको टारगेट दिए, जिसमें आज हमारा फोर्थ सब्जेक्ट भी कंप्लीट हो जाएगा। एंशिएंट हिस्ट्री, बायोलॉजी, पॉलिटी और Indian Geography का कंप्लीट हो चुका है और लगभग 4 महीने की Current Affairs भी कंप्लीट हो चुकी है। और कल से मैं महा मैराथन नहीं बल्कि महा सीरीज शुरू करूंगा, जो रिवीजन सीरीज होगी। क्या होगी? महा रिवीजन सीरीज। ऐसा इसलिए क्योंकि देखिए UPPCS का Prelims का पेपर अब जुलाई में तो नहीं होने वाला है, अक्टूबर में संभावना बन रही है कि नवंबर में, अक्टूबर में जब भी होगी। जब तक अभी इस पर कोई डेट नहीं आ पाती है तब तक मैं भी अभी कुछ क्लियर नहीं कर पा रहा हूँ, ना ही मेरी अभी किसी से बात हो पा रही है क्योंकि यूपीएससी एग्जाम में थोड़ा बिजी हूँ। लेकिन इतना मान के चलिए कि जुलाई में पेपर नहीं हो रहा है। इस वजह से आप लोगों के लिए पहले अब रिवीजन सीरीज चलाऊंगा, क्योंकि जितना भी आप पढ़ चुके हो, अगर आपने उतना भी अगर रिवीजन किया तो मैं मान के चल रहा हूं कि करीब 35 क्वेश्चन आपके तैयार हो जाएंगे। कितने? 35 प्रश्न आपके तैयार हो जाएंगे इन 4 सब्जेक्ट से। तो revision is the most topic, यानी कि रिवीजन सबसे ज्यादा जरूरी है। तो कल से उसकी सीरीज होगी और आज हमारे टारगेट नंबर 20 है, जिसमें Indian Polity ऑलरेडी हमारा कंप्लीट हो चुका है। Indian Geography के कुछ लास्ट सेगमेंट बचे हुए थे, जैसे खनिज ऊर्जा और विद्युत ऊर्जा। अब यहाँ पे खनिज ऊर्जा के बारे में आपको कुछ प्रमुख खनिजों के बारे में पढ़ना है, जैसे कोयले के बारे में, लौह अयस्क, कच्चा तेल, जीवाश्म ईंधन, नवीकरणीय ऊर्जा, इन सभी को पढ़ने के साथ और भी बहुत सारे मिलेंगे, जैसे एल्यूमिनियम की बात करें, पारे की बात करें, या फिर आपकी जो है कि, अ, सोने की बात करें, जो धात्विक खनिज होते हैं। तो बहुत सारे अलग-अलग खनिज होते हैं, इन सभी को आपको पढ़ना है, क्योंकि यहाँ से प्रश्न कई बार पूछे जाते हैं। किस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं, जैसे कई बार होता है कि आपको जो खनिज के स्थल होते हैं ना और उनके राज्य, वो मिलान करने के लिए आते हैं। जैसे मयूरभंज कहाँ पे है, रानीगंज कहाँ पे है, हासन, अ, जिला कहाँ पर है, या फिर आपका, अ, ये आपका दुर्गापुर कहाँ पे है, इस तरीके से मिलान करने को आता है। नुआ मंडी की खाने कहाँ पर है, ठीक है, मैग्नीज की खाने कहाँ पे, जस्ता जावर की खाने कहाँ, तो इस तरीके के खनिजों के बारे में आपको लोकेशन पूछ लेता है। कभी-कभी होता है उसका प्रोडक्शन पूछता है कि भाई 2022-23 के इकोनॉमिक सर्वे के अनुसार किस राज्य में सबसे अधिक कोयले का उत्पादन हुआ, किस राज्य में कोयले का भंडार सबसे अधिक है। आप पिछले 2 साल का पेपर उठा के देखो, RO ARO का पेपर देख लो, अभी जो हुआ था 11 फरवरी 2024 को, या फिर 2022 का Prelims देखो, 2023 का Prelims देखो, वहां पे डायरेक्टली भंडार पूछ लिए गए हैं या फिर उसके उत्पादन के बारे में पूछ लेगा, किस राज्य में सबसे अधिक भंडार है या किस राज्य में सबसे अधिक उत्पादन हो रहा है। तो ऐसे करके आपको कुछ प्रमुख खनिजों के बारे में पढ़ना है और लास्ट में आपको एक विद्युत ऊर्जा पढ़नी है, अर्थात जो हमारी इलेक्ट्रिक एनर्जी है वो किन-किन साधनों से हम प्रोड्यूस कर रहे हैं, जैसे टाइडल एनर्जी से प्रोड्यूस कर रहे हैं, या फिर न्यूक्लियर एनर्जी से प्रोड्यूस कर रहे हैं, या थर्मल पावर प्लांट से प्रोड्यूस कर रहे हैं, रिन्यूएबल एनर्जी से प्रोड्यूस कर रहे हैं, विंड एनर्जी से प्रोड्यूस कर रहे हैं। तो इन सभी को आपको कैलकुलेटिव फॉर्म में पढ़ना है कि कहाँ कहाँ पे हम किससे किससे उत्पादित कर रहे हैं और कौन कौन से थर्मल पावर प्लांट्स हमारे भारत के अंतर्गत चल रहे हैं। जैसे मथुरा का देख सकते हो, बिहार का देख सकते हो, सोनभद्र का देख सकते हो, सिंगरैनी का देख सकते हो, सिंगरौली का देख लो। तो ये अलग अलग जो आपके थर्मल पावर प्लांट है, इलेक्ट्रिसिटी प्लांट है, इनके बारे में आपको डिटेल से पढ़ना है। और ये दो चैप्टर सबसे इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ से हर साल आपको दो दो तीन तीन प्रश्न देखने को मिल जाते हैं एक ही साल, मतलब एक प्रश्न की संभावना नहीं है, दो दो तीन तीन प्रश्न देखने को मिलते हैं। और इसके सोर्सेस के बारे में मैं बता दूं, अभी आर ओ आर ओ से संबंधित इससे दो प्रश्न आए थे और दोनों प्रश्न घटना चक्र पूर्वावलोकन से पूरी तरीके से फंसे थे। इसका मैंने प्रमाणित वीडियो भी बनाया था आर ओ एग्जाम्स के बाद, क्योंकि मैंने जो हैंड रिटन Short Notes बनाए हैं ज्योग्राफी के, पॉलिटी के, Environment के, फिजिक्स के, chemistry, modern history, ancient history, Environment, सारे सब्जेक्ट्स के, इकोनॉमिक्स को छोड़ के, हालांकि इकोनॉमिक्स भी जून लास्ट तक तैयार हो जाएगी, अब वो भी मिल जाएगी आप लोगों को। ये सारे PDF मैंने ऑलरेडी आप लोगों को प्रोवाइड करा रखे हैं, आप लोग देख सकते हो। हमारे वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक WhatsApp नंबर दिया जाएगा, वहां पर आप मैसेज करोगे तो वहां पे PDF आपको पेड मिलेंगी, किताब की PDF नहीं होगी, उसकी हैंड रिटन नोट्स होंगे जो कुछ इंपॉर्टेंट चीजों के साथ होंगे। हालांकि उनकी मैंने क्लासेस भी करा रखी है, आप वहां से भी उसको रिवीजन कर सकते हो। तो ये सारे टॉपिक्स आपको वहां से पढ़ लेने होंगे। अगर आप उसे नहीं फॉलो कर सकते तो महेश बड़वाल को फॉलो करिए, परीक्षा वाणी को फॉलो करिए, दृष्टि आईएएस की बुक फॉलो करिए, एनसीईआरटी फॉलो करिए, कुछ भी फॉलो करिए, लेकिन उस सोर्स के साथ, उसके साथ आपको घटना चक्र पूर्वावलोकन जरूर पढ़ना चाहिए। अगर किताब पढ़ सकते हो तो ज्यादा बेहतर है, किताब नहीं पढ़ सकते हो तो हमारे Short Notes पढ़ लो, ताकि आपका एग्जाम ओरिएंटेड काम जरूर हो जाए। क्योंकि सारे प्रश्न यहीं से आए थे आरओ के एग्जाम से, 16 प्रश्न Indian Geography से आए थे और 16 के 16 घटना चक्र से आए थे, मैंने प्रूफ के साथ बताया था, सारे हैंड रिटन नोट से आ गए थे, तो आप उसे फॉलो कर सकते हो। तो ये आपको Indian Geography का आज लास्ट चैप्टर रहेगा, जिसमें यहाँ पे Indian Geography कंप्लीट हो जाएगी। Current Affairs के अंतर्गत अप्रैल 2024 का आपने राष्ट्रीय घटनाक्रम पढ़ लिया, आर्थिकी पढ़ लिया और अंतर्राष्ट्रीय और यूपी स्पेशल भी पढ़ लिया। अब आपको पढ़ना है खेलकूद और पुरस्कार। जैसे अगर कोई इस दौरान कोई खेलकूद हुआ या पुरस्कार हुआ या वैज्ञानिक कोई परिदृश्य है, तो जो भी वैज्ञानिक घटनाक्रम हुए, ये सारी चीजों को आपको पढ़ लेना है इसमें, ठीक। RO ARO PYQ में आपने एंशिएंट हिस्ट्री को कंप्लीट किया था, फिर पॉलिटी कंप्लीट कर लिया, जिसके अंतर्गत Prelims और मेंस दोनों कर लिया। अब आपको RO ARO का मॉडर्न हिस्ट्री का ओनली प्री पढ़ना है, क्योंकि मैंने आपको पहले ही बताया था सब्जेक्ट में बदल बदल के देता रहूंगा, जिससे आपको बोरिंग भी नहीं होगा, बोरियत नहीं फील होगी और पढ़ने में आसानी रहेगी। और अब आपको मॉडर्न हिस्ट्री का Prelims पढ़ना है, फिर अगले दिन मैं आपको मॉडर्न हिस्ट्री का मेंस दूंगा, फिर उसका रिवीजन भी दूंगा। तो यहाँ से आप Prelims मेंस दोनों कवर करते हुए रिवीजन भी करते हुए चल रहे हैं, जो कि एक बेस्ट स्ट्रेटजी होती है। और आपको बताते हैं UPPCS के PYQ हमने लगभग 10 सालों के पूरे कर लिए, हर एक सब्जेक्ट के कर लिए, केवल Current Affairs को छोड़ के। सोचिए पिछले 20 दिनों में आपने क्या-क्या पढ़ लिया, जरा इसको कमेंट सेक्शन में बताना कि आप लोगों की कितनी तैयारी हो गई है। हालांकि मैं इस पे 1 से 2 दिन में डाउट सेशन लेने वाला हूं, लेकिन फिर भी आप लोग कमेंट सेक्शन में बताना कि कितना ये इंप्रूवमेंट रहा आपका, क्या स्टडी प्लान आपके डायरेक्शंस हुए और कौन-कौन से TARGET आप अभी तक अचीव कर पाए, डेली लाइफ में आप जो भी चीज़ें नहीं कर पा रहे थे वो कहाँ तक पॉसिबल हुई, ये सभी चीज़ों का आप फीडबैक जरा दीजिएगा। और डेली रिवीजन बॉक्स को मैंने नो टॉपिक कर दिया पिछले 3 क्लासेस से, आज ये चौथी क्लास होगी कि नो टॉपिक चल रहा है। डेली रिवीजन बॉक्स इसलिए नहीं हो रहा है क्योंकि अब मैं कल से महा रिवीजन सीरीज शुरू करने वाला हूँ, जो अभी तक हमने पढ़ा है, अभी तक जितना पढ़ा है, फिर हम उसको जब कंप्लीट कर लेंगे अगले 10 दिन में, तब मैं नए सेगमेंट से शुरू करूंगा, नए सब्जेक्ट से शुरू करूंगा। ओके, अब यहाँ पे मैंने एटलस की मैपिंग आपको करा रखी है, जिसमें नॉर्थ अमेरिका के पूरे जो है कि 5 लाख तक थे, विद रिवीजन आपने कंप्लीट कर लिए। और बहुत सारे लोगों ने मुझे फिर पर्सनली कमेंट किया टेलीग्राम पे कि सर बहुत अच्छी सीरीज है, मैं रिकमेंड करूंगा आपको कि आप भी इस तरीके के एटलस को पढ़िए। एक एटलस अपने पास रखें ऑक्सफोर्ड पब्लिकेशन का, इंग्लिश में लेकर पूरी स्ट्रेटजी मैंने पहले लेक्चर में बताई है कैसे क्या-क्या चीज़ें आपको पढ़नी है, वो सारी चीज़ें आप फॉलो करिए। यकीन मानिए आपकी वर्ल्ड मैपिंग आपकी बहुत स्ट्रांग हो जाएगी। और एक बार अगर आपकी वर्ल्ड मैपिंग स्ट्रांग हो गई तो मान के चलो कि आप 70% 60% क्वेश्चन बहुत ईजिली टैकल कर लोगे। ठीक, यहाँ पर आपको साउथ अफ्रीका का लेक्चर नंबर 6 कल मैंने करा दिया था रिवीजन में, और आपको आज पढ़ना है लेक्चर नंबर 7। इसमें कुछ नहीं करना, बस 1 घंटा आप अपने बिस्तर पे बैठिए और हमारी वीडियोस लगाइए। प्लेलिस्ट में जाएंगे स्टडी विद मैप के नाम से Glance Academy प्लेटफॉर्म पे ही, वहां पर आपको ये प्लेलिस्ट मिल जाएगी। वहां पे सारे लेक्चर्स हैं, लगभग 18-19 लेक्चर हैं। एशिया का एक लेक्चर रह गया, फिर उसके बाद ऑस्ट्रेलिया आएगा। हालांकि मैं अभी आउट ऑफ स्टेशन हूँ, अपने घर आया हुआ हूँ, तो इस वजह से मैं उन चीज़ों को नहीं कवर कर पा रहा हूँ, क्योंकि एटलस वगैरह मेरे पास है नहीं, नोट्स वगैरह है नहीं, तो फिर ऐसे रैंडम पढ़ाने से कोई फायदा नहीं होगा। जब चीज़ें प्रॉपर तरीके से पढ़ाई जाती है तो ज़्यादा बेस्ट होता है, इनपुट ज़्यादा करने से बेहतर है आउटपुट आना चाहिए। तो वो आउटपुट मुझे मिलता है कि आप लोगों को चीज़ें समझ में आ रही हैं। तो आज का टारगेट बस इतना ही है दोस्तों, इतना फॉलो करिए, फिर कल से हम लोग रिवीजन सीरीज शुरू करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.